लंबी जद्दोजहद उठापटक के बाद आखिरकार आज कांग्रेस को नया अध्यक्ष मिल गया। सीताराम केसरी के 24 साल बाद कांग्रेस को मल्लिकार्जुन खड़गे के रूप में पहला गैर Gandhi कांग्रेस अध्यक्ष मिला है। 80 साल के खड़गे ने शशि थरूर को बड़े अंतर से अध्यक्ष चुनाव में पराजित किया है। चुनाव से पहले ही माना जा रहा था कि खड़गे आसानी से चुनाव जीत जाएँगे। खड़गे को गांधी परिवार का पूरा समर्थन हासिल था। खड़गे ने खड़गे को सात हजार आठ सौ संतानवे वोट मिले, जबकि शशि थरूर को महज एक हजार बहत्तर वोट ही मिले। चार सौ सोलह वोट अमान्य करार दिए गए। कुल नौ हजार तीन सौ पचासी वोट पड़े थे। चुनाव के दौरान कांग्रेस ने नौ हजार नौ सौ में से नौ हजार पाँच सौ डेलीगेट्स ने वोटिंग किया था। कांग्रेस में इससे पहले अध्यक्ष पद के चुनाव उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ संतानवे और दो हजार में हुए थे। दो हजार के चुनाव में सोनिया गांधी ने जितेंद्र प्रसाद को हराकर अध्यक्ष पद हासिल किया था। गांधी परिवार से करीबी और कई वरिष्ठ नेताओं के समर्थन के चलते खड़गे की दावेदारी पहले से मजबूत मानी जा रही थी। मतदान के पहले सोनिया गांधी ने कहा था कि मैं इस दिन का लंबे समय से इंतजार कर रही थी। थरूर ने खड़गे से करारी हार को स्वीकार करते हुए पार्टी के नए अध्यक्ष को बधाई दी। थरूर ने कहा कि वह परिणाम को स्वीकार करते हैं। थरूर खड़गे को बधाई देने के लिए उनके घर भी पहुँचे थे। गौरतलब है कि मतगणना के दौरान थरूर कैंप ने मतदान धांधली का मुद्दा उठाया था। हालाँकि कांग्रेस ने इस बात को खारिज कर दिया था। कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए गांधी परिवार की पहली पसंद तो अशोक गहलोत थे, लेकिन राजस्थान में कांग्रेस विधायकों के बागी रुख के बाद पूरा खेल बदल गया। राजस्थान प्रकरण के बाद गहलोत ने माफी तो जरूर मांगी, लेकिन कांग्रेस आलाकमान का अपने इस भरोसेमंद साथी से विश्वास डगमगा गया। इसके तुरंत बाद कांग्रेस की तरफ से खड़गे को अध्यक्ष पद का प्रत्याशी बनाया गया। खड़गे गांधी परिवार के शुरू से वफादार रहे हैं। छात्र राजनीति से शुरुआत करने वाले खड़गे ने एक लंबी पारी यूनियन पॉलिटिक्स की भी खेली है। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में वो M M K mills employees union के कानूनी सलाहकार बनाए गए। वह संयुक्त मजदूर संघ के एक प्रभावशाली नेता थे, जिन्होंने मजदूरों के अधिकारों के लिए किए गए आंदोलनों का नेतृत्व किया। 80 वर्षीय खड़गे का जन्म कर्नाटक के बीदर जिले के बारावती इलाके में एक किसान परिवार में हुआ था। उन्होंने गुलबर्ग के नूतन विद्यालय से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की और गुलबर्गा से सरकारी कॉलेज से स्नातक की डिग्री हासिल की। फिर गुलबर्गा के ही सेठ शंकर लाल लाहोटी लॉ कॉलेज से एलएलबी करने के बाद वकालत करने लगे। साल उन्नीस में उन्होंने कांग्रेस का हाथ थामा और बहत्तर में पहली बार कर्नाटक के गुरमीतकल असेंबली सीट से विधानसभा लड़े और विधायक बने। खड़गे गुरमीतकल सीट से नौ बार विधायक चुने गए हैं। इस दौरान उन्होंने गुंडूराव, एस एम कृष्णा और वीरप्पा मोइली की सरकारों में विभिन्न विभागों में मंत्री का पद संभाल चुके हैं। वह दो बार गुलबर्गा से कांग्रेस के लोकसभा सांसद भी रहे हैं।